गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के कला टेस्ट सीरीज के रात के आठ बजे के आज के इस वीडियो में। मित्रों, दो दिन जो मैंने आधुनिक कला के चित्र और चित्रकार से संबंधित प्रश्न दिया उसको आप सभी ने बहुत पसंद किया और आपका मन और दिल कह रहा है कि सर इस तरह के प्रश्न और चाहिए, तो उसके लिए थोड़ा सा आपको समय देना पड़ेगा, तो इसलिए एक दो दिन इंतजार कर लीजिए। तब तक मैं ये जो प्रश्न दे रहा हूँ इसको देखिए और एक दो दिन इंतजार करिए तो और भी बेहतरीन सीरीज मैं आपको दूंगा। आपको पता ही है कि थोड़ा बोर्ड की परीक्षा में बिजी होने की वजह से इस तरह से हो रहा है, जब टाइम मिलता है तो चाहता हूँ। तो चलिए मेरे फेसबुक पेज को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ आज रात नौ बजे से एक प्रश्न डाला जाएगा और आपसे उसके बारे में जो है रिस्पांस पूछा जाएगा। तो आज से शुरू होगा, तो ज़रूर आज वहाँ पे जुड़ जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर चैनल पे नहीं जुड़े हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए जुड़ के विद बेल आइकन, ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए पहले प्रश्न का जिक्र करते हैं आज। पहला प्रश्न देखिएगा हमारा, ठीक है। पहला प्रश्न हमारा जो है वो कह रहा है मित्रों, ललित कला के अंतर्गत आते हैं। ललित कला के अंतर्गत इनमें से कौन सी कला आती है? चित्रकला आती है, मूर्ति कला आती है, स्थापत्य कला आती है। ये सभी कलाएं जो हैं ललित कला के अंतर्गत आती हैं। ये हमारा पहला आज का प्रश्न है, ठीक है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना शुरू कर दीजिए। आज के पहले प्रश्न का उत्तर शुरू करिए कमेंट्स के साथ और अंत करिए बेहतरीन कमेंट्स के साथ। तो चलिए पहले प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सभी, यानी ये सभी कलाएं जो हैं ललित कला के अंतर्गत जो है आती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दो की तरफ। दूसरा प्रश्न देखिएगा, इसमें भी अच्छा प्रश्न लिया गया है, यकीनन आपको पसंद आएगा। कादम्बरी में कितनी कलाओं का उल्लेख है? कादम्बरी में कितनी कलाओं का उल्लेख किया गया है? बहत्तर कलाओं का उल्लेख किया गया है, चौंसठ कलाओं का उल्लेख किया गया है, अस्सी कलाओं का उल्लेख किया गया है या नब्बे कलाओं का उल्लेख किया गया है? तो प्रश्न संख्या दो, प्रश्न का कहना है कि कादम्बरी में कितनी कलाओं का उल्लेख किया गया है मित्रों, ये हमारा दूसरा प्रश्न है। तो फटाफट कमेंट्स करिए और मेरे फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा AMU CLASSES ART, जहां पे आज रात नौ बजे से आपको प्रश्न पुटअप किए जाएंगे और उसका आपको रिस्पांस देना है। तो जब फॉलो किए रहेंगे तभी आपको वहाँ पे दिखेगा, मिलेगा। तो दूसरे प्रश्न का जो सही जवाब हमारा होगा वो मित्रों हो जाएगा बी, चौंसठ कलाओं का उल्लेख है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन की तरफ देखिएगा। तीसरा प्रश्न हमारा पूछ रहा है, ललित कला होती है।
जो ललित कला होती है वह किस तरह की कला होती है? सामाजिक कला होती है, सौंदर्य प्रधान कला होती है, या दोनों ही कलाएं ये होती हैं, यानी सामाजिक और सौंदर्य प्रधान दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो ललित कला किस तरह की कला होती है, ये हमारा तीसरा प्रश्न है आपके इस चैनल के इस वीडियो में। तो चलिए बताइए ललित कला किस तरह की कला मानी गई है। तो मित्रों ललित कला जो है वो दोनों ही कला मान, सॉरी दोनों ही कला कह रहे हैं, ललित कला जो है वो आपकी, ये तीसरा प्रश्न था, ललित कला जो है वो सौंदर्य प्रधान कला मानी गई है। देखिएगा दोनों नहीं, सौंदर्य प्रधान सिर्फ, यानी ललित कला सिर्फ सौंदर्य प्रधान कला मानी गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की तरफ। चौथा प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, ऑन स्क्रीन। मूर्ति कला का आधार है। जो मूर्ति कला की जाती है उसका आधार क्या होता है? मतलब मूर्ति कला को मूर्तिकार करता है, जब मूर्तियां बनाने के बारे में सोचता है तो उसमें कौन सा उसका आधार होता है? धातु आधार होता है, पत्थर आधार होता है, या कोई नहीं इसमें से आधार होता है। ठीक है, तो प्रश्न को पहले समझिएगा। मतलब कहने का मतलब ये कि एक कलाकार अगर किसी चीज़ की मूर्ति बनाना चाहता है तो मूर्ति बनाने के लिए वो आधार के रूप में क्या चुनेगा? धातु, पत्थर, दोनों या कोई नहीं। ठीक है, तो आप जो है बेसिकली आप इस प्रश्न का उत्तर समझ गए होंगे और इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, दोनों, यानी धातु का भी बनता है और पत्थर का भी बनता है। ठीक है, इस ऑप्शन के अनुसार, और क्ले भी होता है इस्तेमाल, तो यहाँ जो ऑप्शन है उस हिसाब से हम अपनी बात करेंगे। ठीक है, तो पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पाँच देखिएगा कह रहा है, हल्का तराशने पर आकृतियों में चपटापन रहता है। हल्का तराशने पे जब आकृतियों में चपटापन रहता है तो उस तरह की कला को क्या कहते हैं? लो रिलीफ, हाई रिलीफ, चित्रकला या मूर्तिकला। यानी कि जब कोई कला में किसी चीज को हल्का तराशने के बाद जब उनकी आकृतियों में चपटापन आ जाता है, दिखाई देने लगता है, उस तरह की कला को हम लो रिलीफ कला कहते हैं, हाई रिलीफ कला कहते हैं, चित्रकला कहते हैं या मूर्ति कला कहते हैं। ये पांचवा प्रश्न है। तो ड्रॉप करते जाइए आंसर और फटाफट हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में है। और चलिए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं क्या होगा। तो इसका होगा लो रिलीफ, ए राइट आंसर क्या होगा? लो रिलीफ कहते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं छः नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या छः देखिएगा क्या कह रहा है। छः नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, हीगल ने ललित कला को कितने भागों में बांटा? यानी हीगल के अनुसार ललित कला कितने भागों में डिवाइड की गई? ठीक है, चार भागों में डिवाइड की गई, तीन भागों में डिवाइड की गई, दो भागों में डिवाइड की गई या पांच भागों में डिवाइड की गई। तो हीगल के अनुसार ललित कला कितने भागों में डिवाइड की गई, ये आपका प्रश्न संख्या छः है।
और इसी प्रश्न का उत्तर दीजिए और आज की टेस्ट सीरीज को जरा देखिए कितना आज टेस्ट सीरीज में सही होते हैं। कल का और परसों का मिला के आपने जो दो वीडियो मैंने दिया है उसमें आपका रिस्पांस बहुत बढ़िया है और आपकी स्पीड बहुत अच्छी है, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है और आपके कमेंट्स और आपके कमेंट्स में अच्छे प्रश्नों के उत्तर देख के मुझे बहुत खुशी हुई। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी पाँच। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या सात की जिक्र करेंगे अब हम लोग। तो सातवां प्रश्न हमारा कह रहा है, प्रश्न संख्या सात कहना है प्रश्न का, वास्तुकला का आधार माना जाता है। वास्तुकला का जो आधार है, बेस है, वो क्या मिट्टी माना जाता है, सीमेंट माना जाता है, पत्थर माना जाता है, या ये सभी माने जाते हैं। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले आपसे मैंने एक प्रश्न इसमें किया था मूर्ति कला का आधार, तो वहाँ भी मैंने एग्जाम्पल दिया था कि किसी चीज़ को बनाने के लिए एक आधार चाहिए हमको। जैसे कि अगर हमको कोई कला बनाना हो, ए, पेपर पे ही बनाना हो तो पेपर हमारा आधार है, तो हमको पेपर चाहिए। उसके बाद उस पर हमको इस्तेमाल करने वाले रंग, पेंसिल, जो भी स्केच खींचना है वो चाहिए। तो सबसे पहले जो आधार चाहिए वो तो हमको पेपर चाहिए। उसी तरह से वास्तुकला का आधार हमको क्या होना चाहिए, तो मित्रों वास्तुकला का जो आधार है सभी रहता है, मिट्टी, सीमेंट और पत्थर, ये तीनों चीज़ें जो हैं वास्तुकला के आधार में आती हैं। ठीक है, चलिए रुख करते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जिसका संख्या है प्रश्न संख्या आठ। आठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और कह रहा है आठवां प्रश्न, नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने किस कला को श्रेष्ठ माना? नाट्यशास्त्र भरत मुनि के द्वारा लिखा गया ग्रंथ, और उसमें कौन सी कला को सर्वश्रेष्ठ कला के रूप में उन्होंने वर्णित किया? ठीक है, नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने किस कला को श्रेष्ठ माना? चित्रकला को, संगीत कला को, काव्य कला को या मूर्ति कला को? ठीक है, तो चलिए, यकीनन मुझे पसंद है कि आज की भी वीडियो आप बहुत पसंद करेंगे कल की तरह, और बस कुछ दिन इंतजार करिए और भी बेहतरीन, सटीक और बेहतरीन जो है मैं बनाऊंगा प्रश्न उससे संबंधित, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। आज रात नौ बजे आप मेरे फेसबुक पेज पे अगर फॉलो नहीं किए तो जुड़ जाइएगा। नौ बजे रात में डेली, आज एक तारीख है, आज से डेली आपको नौ बजे रात में एक प्रश्न पुटअप किया जाएगा और उसमें आपके कमेंट्स के माध्यम से रिस्पांस मांगा जाएगा, लेकिन वो तभी आपको मिलेगा जब आप उसको फॉलो करके रखेंगे। तो Facebook page AMU classes art search करिएगा, पेज पे अपने फेसबुक को खोलिएगा और पेज ऑप्शन पे जाके क्लिक करके सर्च मारिएगा तो वहाँ पे आपको ये लोगो दिखाई देगा, वहाँ आप ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, तो वहाँ पे आपको आज से प्रश्न मिलने शुरू हो जाएंगे, अच्छे अच्छे प्रश्न मिलेंगे आपको यकीनन। तो चलिए आठ नंबर प्रश्न का सही जवाब जो हमारा होगा वो हो जाएगा संगीत कला को। नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने संगीत कला को श्रेष्ठ कला माना है। ठीक है, नौ नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नौ नौ नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। नौ नंबर प्रश्न का कहना है, नाट्यशास्त्र किस शताब्दी की रचना है? यानी जो नाट्यशास्त्र है भरत मुनि के द्वारा लिखी, जिस पे अभी अभी पढ़ा संगीत कला को श्रेष्ठ माना गया है, वो कौन सी शताब्दी की रचना है? तीसरी शताब्दी की, सोलहवीं शताब्दी की, छठी शताब्दी की रचना है या पहली शताब्दी की रचना है? तो भरत मुनि द्वारा लिखी गई नाट्यशास्त्र कौन सी शताब्दी की रचना है, ये आपका नौ नंबर प्रश्न पूछ रहा है। तो चलिए कमेंट्स करते जाइए फटाफट मित्रों, कमेंट्स मेरे उत्तर से पहले आना चाहिए, तभी आप अपने टेस्ट को समझ पाएंगे कि कितना रिस्पांस चल रहा है आपका। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा डी, पहले शताब्दी की रचना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, रुख करते हैं प्रश्न संख्या दस की तरफ। दस नंबर प्रश्न जो है वो देखिए क्या कह रहा है। दस नंबर प्रश्न का कहना है, कला के कितने भेद हैं? जो कला है उसके जो भेद हैं वो कितने हैं? एक, तीन, दो या चार। सिंपल सवाल है इस कला का। और कभी-कभी आपको मैं बता दूं, ऐसा होता है कि एग्जाम में एग्जाम एग्जामिनर जो है एक लाइन का क्वेश्चन पूछेगा और बहुत लोग जो है हाई क्लास के क्वेश्चनों को पढ़ते पढ़ते पीछे की चीज़ों को जो है याद करना भूल जाते हैं। उनको लगता है कि ये ठीक है, ये तो हमको पता है, लेकिन अचानक से वहाँ जाने के बाद जब ऑप्शन आता है तो दिमाग से हवा हो जाता है कि अरे इस प्रश्न को मैंने पूछा, पता देखा था लेकिन मुझे याद नहीं आ रहा है। तो इसलिए इन सब चीज़ों को बेहद ख्याल रखिएगा। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा दो। ठीक है, कला के कितने भेद हैं मित्रों? तो कला के दो भेद हैं। और आइए अब चलते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिएगा क्या कह रहा है। ग्यारहवें प्रश्न का कहना है, चौंसठ कलाओं का वर्णन किस ग्रंथ में किया गया है? चौंसठ कलाओं का जिक्र, वर्णन, व्याख्या जिस ग्रंथ में किया गया, क्या उस ग्रंथ का नाम कामसूत्र है, उस ग्रंथ का नाम जयमंगला है, उस ग्रंथ का नाम चौर पंचाशिका है या नाट्यशास्त्र है? कौन सी ग्रंथ में चौंसठ कलाओं का वर्णन किया गया है? ग्यारह नंबर प्रश्न। तो ड्रॉप करिए फटाफट आंसर। और जो भी नए हमारे सब्सक्राइबर हैं, जो न्यू हैं, जुड़ रहे हैं, अगर उनके दिमाग में कोई ऐसा डाउट है तो बेहिचक पूछ लें। हमारे कमेंट्स बॉक्स में भी बहुत ऐसे मेंबर हैं जो आपको अच्छी राय देते हैं और देंगे भी। अगर हम नहीं देख के दे पा रहे हैं अगर, तो वो भी आपको देते हैं। हर लोग एक दूसरे का हेल्प करते हैं हमारे चैनल में, यही हमारे चैनल की खासियत है। तो चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न का राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा कामसूत्र में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बारह नंबर प्रश्न को देखते हैं। तो प्रश्न संख्या बारह हमारा पूछ रहा है, बारहवें प्रश्न का कह रहा है, भारतीय कला का उद्गम किस काल को माना जाता है? भारतीय कला का जो उद्गम है वो जिस काल को माना जाता है वो काल कौन सा है? भारतीय कला का उद्गम मतलब शुरुआत। भारतीय कला में कला का जो शब्द यानी कि कला है, इस तरह की कला है, ये कला है, उसका उद्गम जैसे होता है ना कि ए, क्या बोलते हैं, नदियों का उद्गम जो है यहाँ से हुआ कि इस जगह से नदियाँ निकल रही हैं, इस जगह से झरना उद्गम हो रहा है यहाँ से, यानी जरिया वहीं से है आने का। तो यहाँ भी वही पूछना चाहता है कि कला का जो शुरुआती जरिया है वो कहाँ से आया, उद्गम माना जाता है। प्रागैतिहासिक काल को, मुगल काल को, गुप्त काल को या वैदिक काल को। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर तो आप लोग जान ही रहे होंगे कि ए राइट आंसर हो जाएगा प्रागैतिहासिक। जाहिर सी बात है, प्रागैतिहासिक काल यानी आदि मानव की काल से कला का उद्गम भारतीय कला में शुरू हुआ और उसके बाद आगे चलता चला गया अलग अलग काल में। तो चलिए प्रश्न संख्या तेरह को जिक्र करने वाले हैं हम लोग, और तेरहवें प्रश्न का कहना है, प्रबंध कोश में कितनी कलाओं का वर्णन है? जो प्रबंध कोश है उसमें कलाओं की जो व्याख्या है वो कितनी की गई है? नवासी, चौंसठ, बहत्तर या अस्सी। ठीक है, प्रबंध कोश में कितनी कलाओं का वर्णन किया गया है? फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स उतारते जाइए और आज के टेस्ट सीरीज में अपने टेस्ट को बता दीजिए जरा कितना रिस्पांस है आपका। तो तेरह नंबर प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सी, बहत्तर कलाओं का वर्णन किया गया है प्रबंध कोश में। आइए अब चलते हैं चौदह नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या चौदह, दो प्रश्न मैंने इसमें चित्रकार से लिया है, सोचा है दो प्रश्न डाल ही देते हैं, उसके बाद फिर इस तरह के और भी बेहतरीन वीडियो मिलेंगे। ठीक है, भिखारी किस चित्रकार का चित्र है? भिखारी किस चित्रकार ने चित्रित किया? देखिएगा अजित कुमार नहीं है, ये असित कुमार है। क्या है? असित कुमार हल्दर। ठीक है, तो असित कुमार हल्दर ने किया, राम गोपाल विजयवर्गीय ने किया, एन एस बेंद्रे ने किया या राजा रवि वर्मा ने किया? किसने भिखारी नामक चित्र को चित्रित किया? ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी, राजा रवि वर्मा ने। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, क्योंकि आज मैंने आखिरी पंद्रह ही प्रश्न लिया है, क्योंकि आज भी मैं जो है अपने जगह पे था, तो इसलिए जल्दी जल्दी आपका वीडियो मैं बना रहा हूँ प्रश्न तैयार करके। तो युद्ध और मृत्यु किस चित्रकार ने चित्रित किया? युद्ध और मृत्यु जिस चित्रकार ने चित्रित किया उस चित्रकार का नाम कृष्णा खन्ना है, एफ एन सुजा है, शारदा चरण उकील या राजा रवि वर्मा।
तो आखिरी प्रश्न इस वीडियो का अपने कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिए इसका आंसर, और अपने फाइनल टेस्ट को देख लीजिए आज का कितना सही हुआ। ठीक है, युद्ध और मृत्यु किस चित्रकार ने चित्रित किया? तो मित्रों इसको चित्रित किया एफ एन सूजा ने, बी राइट आंसर। तो चलिए मित्रों बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा और इसका बताया हुआ प्रश्न कैसा लगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और एक बार फिर से कह रहा हूँ, हमारे Facebook page AMU classes art, आप फेसबुक चलाते हैं तो फेसबुक पे अपने आईडी खोलिएगा, वहाँ पे जब आप सेटिंग में देखेंगे तो पेज ऑप्शन होगा, पेज पे क्लिक करिएगा, उसमें सर्च में जाके AMU classes art मारिएगा, आपको ये लोगो दिखाई देगा और वहाँ ऑप्शन दिखाई देगा लाइक फॉलो करने का, तो फॉलो कर लीजिएगा। और आज से नौ बजे से प्रश्न आपको डाले जाएंगे। तो चलिए आज के लिए दी इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, गुड नाइट।